साथियों, यदि आप कोई भी ज़मीन खरीद रहे हैं, कोई भी ज़मीन, तो वहाँ पे रजिस्ट्री चेक करनी होती है, डॉक्यूमेंट्स चेक करने होते हैं। तो आज हम आपको बताएँगे कि आप रजिस्ट्री चेक कर रहे हैं, यदि मान लीजिए कोई व्यक्ति था, उसने ज़मीन खरीदी थी तो उसने रजिस्ट्री करवाई होगी, सीधी सी बात है। और आप जो है जब उसकी ज़मीन दोबारा से खरीदेंगे तो साधारण सी बात है आपको भी तो रजिस्ट्री देखनी होगी कि कब करवाई। तो रजिस्ट्री कैसे चेक करें वो ही मैं आपको सब कुछ बताऊंगा कि कौन-कौन सी चीज़ें जो होती हैं वो मैंडेटरी होती हैं, ठीक है। ठीक है, पूरा मैं आपको समझाऊंगा कोई भी ज़मीन खरीदने से पहले कैसे चेक करें और कौन-कौन सी सावधानियां जो है वो आपको रखनी चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले साथियों मैं आपको बता दूं कि यदि आप कोई भी लीगल एडवाइस लेना चाह रहे हैं, कोई भी आप इस संबंध में सलाह लेना चाह रहे हैं, ठीक है, कोई भी आप सलाह लेना चाह रहे हैं तो ले सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर जो है वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से लेके फीस जमा करके बात कर सकते हैं। कोई भी डॉक्यूमेंट्स भी दिखा सकते हैं, यदि नहीं समझ में आ रहा है आपको तो सुविधा उपलब्ध है, ठीक है। अब देखिए, ज़मीन खरीदते समय आपको रजिस्ट्री या जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो ध्यान से चेक करने पड़ते हैं कि इनकी प्रवि-, जो भी प्रव-, प्रविष्टियां हैं वो सही है कि नहीं, और उनकी करनी पड़ती है जांच, ठीक है ना, कि वो सही है कि नहीं, यानी कि रजिस्टर्ड है कि नहीं, ऐसा तो नहीं है ये फर्जी आपको दे दिया हो, ठीक है। तो इनकी जांच की भी बहुत आवश्यकता है और जांच बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता है, ठीक है ना। तो इनकी जांच भी आपको करनी पड़ती है, ठीक है। अब दोस्तों सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि क्या-क्या आपको चेक करना है, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप जांच कैसे करें ये फर्जी है कि असली। सबसे पहले कोई भी आप ज़मीन खरीद रहे हैं उसके जब आप रजिस्ट्री देखेंगे, देखिए खतौनी का मैंने बता दिया है, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल सकती है, ठीक है। आप कोई ज़मीन खरीदे, सबसे पहले आप देखें मौजा, ठीक है, यानी कि ज़मीन जो है वो कहाँ है, मौजा आपको देखना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर बैनामा कीमत वगैरह आप देखें चाहे न देखें, कोई ज़रूरी नहीं है। बैनामा कीमत यदि आप देखना चाह रहे हैं कितना खर्चा आएगा, ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पर स्टाम्प इकतीस हज़ार चार सौ को लगा है, तो ये खर्चा में आसानी होगी, ठीक है। लेकिन आपको भी ये चेक करना है कि ज़मीन सही तो नहीं, सही, सही है कि नहीं है, ठीक है। फिर सबसे पहले आपको ग्राम मौजा, ठीक है, भूमि का प्रकार चेक करना है, परगना और मौजा मोहल्ला, ठीक है, ये चीज़ भाई किस मोहल्ले में, और संपत्ति का विवरण आपको देखना है कि संपत्ति कहाँ पे है, कितनी उसकी है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है सत्रह फीट उत्तर से दक्षिण और बीस फीट यानी कि क्षेत्रफल कितना है, 340 वर्ग फीट, यानी कि इतना वर्ग मीटर, ठीक है। तो ये आपको साथियों चेक करना होता है, ठीक है। तो ये तो आपने ये चेक कर लिया कि ये ज़मीन जो है वो कितनी लिखाई गई थी, कितनी नहीं। अब साथियों आपको ये भी चेक करना है कि ये ज़मीन जो की रजिस्ट्री जो हमें हमको दिखा रहे हैं, ये, ये जो भी ज़मीन की रजिस्ट्री है, ये जो भी हमें पूरी प्रविष्टियाँ दिखा रहे हैं वो सही है, यानी कि फर्जी है या असली है, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कोई फर्जी आपको दे दे, ठीक है ना। तो आपको ये भी पता करना है फर्जी है ये या है ये असली, ठीक है ना। तो ये भी आपको पता करना है फर्जी असली का, तो वो आप कैसे पता करेंगे। देखिए साथियों, ये तो आपने पता कर लिया है कि, कि कितना क्षेत्रफल है, कहाँ पे है, किस मोहल्ले में है, कितना संपत्ति विवरण ये आपने देख लिया, लेकिन सही गलत का पता आपको लगाना पड़ेगा। तो आप यही रजिस्ट्री आप चेक करें ऑनलाइन, ठीक है, ऑनलाइन। यदि आप नहीं चेक कर पाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं, मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ पे आप ऑनलाइन अपनी चेक करवा सकते हैं, ठीक है। ऑनलाइन चेक अब आप किस लिए, किस लिए करवाएंगे? आप कहेंगे मैं क्यों ऑनलाइन चेक करवाऊंगा? तो साथियों ऑनलाइन चेक करवाना इसलिए ज़रूरी होता है कि भाई ऐसा तो नहीं उसने टाइप करा के ये सब कुछ करा के फर्जी रजिस्ट्री करवा के आपको दिखा रहा है, ज़मीन बेच रहा है। अब यही रजिस्ट्री, यही सेम रजिस्ट्री यदि रजिस्ट्री ऑफिस में रजिस्ट्रार के यहाँ, ठीक है, रजिस्ट्रार के यहाँ रजिस्टर्ड है, ठीक है, वहाँ पे देखिए ये जो रजिस्ट्री दिखाई, अब आप जाओगे रजिस्ट्रार के यहाँ, ठीक है, इस दिनांक को ये रजिस्ट्री हुई है कि नहीं ये आप देखेंगे। तो रजिस्ट्रार के यहाँ ऑफिस में, ठीक है ना, ऑफिस में अगर इसकी ये रजिस्ट्री दर्ज है तो ये समझ जाना कि ये रजिस्ट्री जो है वो ओरिजिनल है, ठीक है। तभी आप इस पर विश्वास करना कि ये ओरिजिनल है कि कैसी है, ठीक है। उससे पहले आप विश्वास ना करिएगा कि ये किस प्रकार की ज़मीन है। तो आप कैसे चेक करेंगे ये फर्जी? तो देखिए कई बार क्या होता है, जो, जो कुछ लोग फर्जी वाले लोग जो होते हैं वो क्या करते हैं कि ये जो है ये फर्जी तैयार करवा लेते हैं, ठीक है। फर्जी तैयार करा के आपको दिखा देंगे कि ये रजिस्ट्री रही और आपको हो सकता है आपको ये आपके साथ ठगी धोखाधड़ी कर लें, ठीक है। इसलिए आपको ये चेक करना होगा, ठीक है। कहाँ करना होगा? रजिस्ट्रार ऑफिस में। फिर साथियों आपको चेक करना है, अब आपने देख लिया कि ये संपत्ति, भूमि प्रकार, मौजा, ये सब कुछ सही है, ठीक है, रजिस्ट्रार ऑफिस में रजिस्टर्ड भी है, फर्जी नहीं है, ठीक है। अब आपको ये देखना है कि ये रजिस्ट्री डबल रजिस्ट्री तो नहीं है, यानी कि ये जो रजिस्ट्री आपको दिखा रहा है उसका ज़मीन पे कब्जा है कि नहीं है, वो भी आपको चेक करना है। ये रजिस्ट्री डबल रजिस्ट्री तो नहीं है, ठीक है, ये भी चेक करना है। इस ज़मीन की इस रजिस्ट्री वाले ने पहले कभी ये ज़मीन बेच तो नहीं दी, ये भी चेक करना है। ये सारी चीज़ें आप ऑनलाइन चेक कर सकते हैं या आप रजिस्ट्रार ऑफिस से चेक कर सकते हैं। और फिर आपको देखना है कि इस रजिस्ट्री के आधार पर उस ज़मीन का क्या हुआ है, दाखिल खारिज, ठीक है ना। आपको ये भी देखना है कि इस रजिस्ट्री का दाखिल खारिज हुआ है कि नहीं, ये भी आप चेक करिए, ठीक है। वो आप कैसे चेक करेंगे, उसके लिए आपको देखनी पड़ेगी खतौनी, ठीक है ना। और साथियों यदि मान लीजिए आप खतौनी नहीं देख पा रहे हैं, ठीक है ना, रजिस्ट्री नहीं देख पा रहे हैं, आप ज़मीन खरीद रहे हैं, कोई समस्या है या दाखिल खारिज का आदेश आप नहीं देख पा रहे हैं, तो कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं, आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा, सलाह ले सकते हैं और वहाँ पे आपको थोड़ी फीस देनी पड़ सकती है, ठीक है जी। तो साथियों जो भी ज़मीन खरीदें तो मैं आपको बताऊंगा कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स खरीदें, आप वो लिख लीजिए, ठीक है। एक तो आपको देखना है खतौनी ज़मीन की, ठीक है। फिर आपको देखना है रजिस्ट्री ज़मीन की, ठीक है। फिर आपको देखना है बंधक, कि इस पे कोई लोन तो नहीं है। और फिर साथियों आपको देखना है आकार पत्र 41 और आकार पत्र 45, यदि कोई भी डाउट है तो, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको साथियों मैंडेटरी देखने हैं। और एक सबसे ज़रूरी चीज़ जो होती है वो है साथियों नक्शा, ज़मीन का नक्शा। अब आप बोलोगे भाई नक्शा की ज़रूरत क्या है, नक्शा की ज़रूरत है भाई, इसलिए किसी ने बता दी ये ज़मीन मैं आपको दे रहा हूँ, ये रोड के साइड वाली, ठीक है, दिखा ये दी लेकिन लिखा ये दी आपको, ठीक है, कागज़ों में ये लिखा दी, इसका नंबर है एक, इसका नंबर है दो, उसमें उसने कहा ये दो नंबर ज़मीन है, आपने समझ लिया, ठीक है, लेकिन उसने लिखा दिया एक नंबर, ठीक है, तो ये हो सकता है फ्रॉड आपके साथ हो। तो साथियों इस प्रकार की आपको कोई भी समस्या हाँ हो तो उनसे सावधान रहिएगा, और कोई भी आप सलाह लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप मिलेगा, और जो भी ज़मीन खरीदे उनसे वीडियो शेयर करेंगे उसको कैसे चेक करें। धन्यवाद साथियों, जय हिंद।